प्रदेश की HAR NEWS देखने के लिए हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हमारी खबरें कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें।
पिछले रविवार को द्वारका में चली गोलियों से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर में माजरा क्या है। जैसे ही लोग समझ पाते तो दो बदमाशों के बीच रंजिश हुई है। एक बदमाश तो मर चुका है, साथ ही खड़ी पुलिस जिप्सी के जवान ने बाहर निकलकर बदमाश को ललकारा, लेकिन बदमाश ने पुलिस पर गोलियां चलानी शुरू कर दी। पुलिस ने भी अपने बचाव में बदमाश के ऊपर गोली चलाई। एक बदमाश मौके पर ही ढेर हो गया, लेकिन दूसरा बदमाश पुलिस को चकमा देने में कामयाब हो गया। लेकिन पुलिस की मुस्तैदी से बदमाश ज्यादा दिन दूर नहीं रह सका और झज्जर की C I A टीम ने बदमाश को कोसली रोड से गिरफ्तार किया। उसके पास से एक बाइक और एक ऑटोमेटिक पिस्टल भी बरामद हुई। C I A झज्जर ने अदालत में पेश करके उसे रिमांड पर मांगा है। पिछले हफ्ते हुए एनकाउंटर में एक बदमाश को तो पुलिस ने मौके पर ही मार गिराया, लेकिन दूसरा बदमाश पुलिस को चकमा देकर फरार होने में कामयाब हो गया। लेकिन झज्जर C I A ने आज उसे गिरफ्तार कर कर कोर्ट में पेश किया। जो आप ये टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वही मुलजिम है जिसने कुछ दिन पहले ही द्वारका में दहशत का माहौल फैला दिया। अब ये पुलिस के शिकंजे में है।
पच्चीस पाँच उन्नीस को एससी प्रदीप के साथ पुलिस टीम के साथ C I A जो गश्त कर रही थी उस समय तो मुखबर ने बताया कि भी ऐसे ऐसे दिल्ली में द्वारका में मुठभेड़ के दौरान जिसको गोली लगी हुई है और ये अपराधी वहाँ से भगा हुआ है और कोसली साइड से अपने इधर आएगा झज्जर की तरफ, अगर नाकाबंदी की जाए तो काबू में आ सकता है और काबू में आ सकता है और हो सकता है उसके साथ उसके पास हथियार भी हो।
कितनी वारदातों में ये लिप्त थे?
ये करीब आठ वारदातों में टोटल इन्होंने पूछताछ पे आठ वारदात बताई है। लूट, डकैती, मर्डर और पेट्रोल पंप रोहतक में रोहतक वगैरह में लूटे हुए, यानी दिल्ली और हरियाणा की वारदात में शामिल है। ये अपने साथी वहाँ द्वारका में मुठभेड़ के पुलिस के मुठभेड़ के दौरान भगा हुआ था, जो ये वांछित अपराधी था। इनको इसको कल विदेशी पिस्तौल सहित बाइक पर पकड़ा गया, जिसके पास एक मैगजीन व दो राउंड मिले हैं जिंदा और एक पिस्तौल रिवॉल्वर। आगे की पूछताछ जारी है।
झज्जर से बिजेन्दर मलिक के साथ रमाकांत मित्तल की रिपोर्ट, HAR NEWS हरियाणा।